नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे पाकिस्तान की। पाकिस्तान में भी गिलगित बाल्टिस्तान, POJK और केवल इन तीन क्षेत्रों की बात नहीं है। पाकिस्तान में जो अलग-अलग एरिया हैं, आपके बलूचिस्तान है, सिंध है, पंजाब को ले लीजिए, जो फ्रंटियर का इलाका है, हर जगह से जिस तरह की खबरें आ रही हैं, जिस तरह के लोगों के बयान आ रहे हैं और जिस तरह से वहाँ प्रदर्शन हो रहे हैं, उन पर आज बात करेंगे। बल्कि ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये पाकिस्तान इकट्ठा रह भी पाएगा या टूट जाएगा, और अगर टूटने की नौबत आ रही है तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है और ये कांड कब तक हो जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो भारत पर भी कुछ ना कुछ तो इसके प्रभाव होंगे, क्योंकि एकदम पड़ोसी देश है। बल्कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमसे ही टूट करके अलग देश बना था। एक तो इकहत्तर में पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बन चुका। अब जिस तरह के हालात वहाँ की सेना की वजह से, वहाँ जो भी सत्ता में रहे हैं उनकी नालायकियों की वजह से, गलत नीतियों की वजह से और एक दूसरे की टांग खींचने और ब्लेम गेम में ही उलझे रहने की वजह से आज पाकिस्तान जो गर्त में पहुंचा है, इसके लिए कौन-कौन से तत्व जिम्मेदार हैं, जरा ये जानने की कोशिश भी आज करेंगे। तो मेरे साथ बहुत ही आपके जाने पहचाने चेहरे, टेरिटोरियल आर्मी के पूर्व चीफ और काउंटर टेररिज्म और वार सिचुएशंस में बहुत अहम भूमिका निभा चुके major general Ashwani Siwach sir जुड़ गए हैं। सिवाच सर, बहुत स्वागत है आपका, नमस्ते।
नमस्ते चौधरी साहब।
सिवाच सर, जब से भारत का चंद्रयान तीन चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग किए है और वहाँ से विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर ने तमाम तरह की महत्वपूर्ण सूचनाएं भेजी हैं, मैं तो जब जब पाकिस्तान के यूट्यूबर्स के वीडियो देखता हूं या मेन स्ट्रीम के जो उनके चैनल हैं उन पर डिस्कशन सुनता हूं, तो आजकल उनकी जबान पर एक ही बात है कि भारत तो पहुंच गया है चांद पर और हम पहुंच रहे हैं पाताल में। और इधर I am F के साथ जो इनका समझौता हुआ और उसके बाद जो बिजली के बढ़े हुए बिल मिल रहे हैं, किसी को छप्पन हजार का, किसी को बहत्तर हजार का, किसी का लाखों में बिल आ रहा है। लोगों का धैर्य ऐसा लगता है कि चुक गया है और सड़कों पर जिस तरह के प्रदर्शन हो रहे हैं, इससे तो लग रहा है कि जैसे वहाँ अब देश उनका गृह युद्ध के कगार पर पहुंच गया है। आपका आकलन क्या है इस सिचुएशन में?
हाँ बिल्कुल चौधरी साहब, कुछ ऐसा ही लगता है। सच्चाई ये है कि आज के तारीख में पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस है। वहाँ पर अगर आप इकोनॉमिक सिचुएशन देखें तो वहाँ जो इन्फ्लेशन है, फूड इन्फ्लेशन स्पेशली सैंतालीस परसेंट के करीब पहुंच गया है। उनका फॉरेन रिजर्व घट के अभी करीब करीब सात पॉइंट आठ बिलियन डॉलर रह गया है। एक महीने का इंपोर्ट नहीं देख सकता। उसके साथ उनका जो रुपी है एक साल के अंदर सतहत्तर परसेंट गिर गया है। और वहाँ पर जो हर एसेंशियल कमोडिटीज के रेट्स हैं वो आसमान छू रहे। और जब से इनको I am F से लोन मिला है तीन बिलियन डॉलर का, तो अब वो जो उन्होंने सब्सिडीज कम करनी थी उसके तहत रेट बहुत ही हाई हो गए। और दूसरी बात क्या हो रही है, इनकी इकॉनमी में जो एक्सपोर्ट टेक्सटाइल इंडस्ट्री से कुछ होता था वो भी अब ठप हो गया है और इंपोर्ट बढ़ते जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही। तो ऐसे हालात हैं आज की तारीख में कि इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और बिजली के बिल जो हैं, जो पहले अगर जितने भी थे उससे दस गुना ज़्यादा देने पड़ रहे हैं। और सच्चाई है, जब I am F से लोन लिया था तो इन्होंने सब्सिडीज का तो किया था, मगर उन्होंने दो रिस्ट्रिक्शन और लगाई थी कि आप डिफेंस बजट को कम करें और ये जो फौजी फाउंडेशन है जो कि पैरेलल इकॉनमी चलाती है, जो अट्ठासी बिलियन डॉलर का आप कोलगेट से लेके सीमेंट और रियल स्टेट से लेके आपके जो बैंक है वो चलाती है, उस पर भी आप टैक्स लगाएं। वो तो पाकिस्तान ने किया नहीं, मगर जो आम आदमियों पे जो बोझ डालना था वो बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो सच्चाई है यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक क्राइसिस है और उसके साथ साथ जो आतंकवाद है वो बहुत ही ज्यादा सक्रिय हो गया है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान बहुत ज्यादा बोल्ड हो गया, स्पेशली इसकी बेसिस तालिबान के राज में अफगानिस्तान में। अब अल कायदा और इस्लामिक स्टेट खोरासान वो भी अपना सिर उठा रहा है, स्पेशली आप पाक और के इलाके में। और ऐसे में हो क्या रहा है कि ओवरऑल ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के चार हिस्से हो सकते हैं, क्योंकि खैबर पख्तून को अगर आप देखें, वहां के जो पख्तून हैं वो डूरन लाइन को नहीं मानते, वो अफगानिस्तान के साथ मिलना चाहते हैं, वो शरिया लॉ लाना चाहते हैं। बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी एक जेन्युइन फ्रीडम स्ट्रगल कर रही है, वो भी चाहती है कि उनका बलूचिस्तान एक अलग देश बने। इसी प्रकार सिंध के जो लोग हैं वो अलग अपना चाहते हैं कि एम क्यू एम वगैरह, वो भी एक मिलिटेंसी कर रहे हैं। इस तरफ ही एक पंजाब ही रह जाता है और ऐसा लगता है आने वाले समय में इसके चार हिस्से होंगे और ये समय मुझे लगता नहीं ज्यादा दूर है। और इसी प्रकार जो POJK और गिलगित बाल्टिस्तान है, जहां पर हालात बहुत ही ज्यादा खराब हैं, स्पेशली POJK को अगर आप देखें, चाहे मुजफ्फराबाद, मीरपुर, कोटली और आपका जो पुंछ इलाका उनका, उसमें हालात खराब हैं। और गिलगित बाल्टिस्तान में जहाँ शिया पॉपुलेशन है वहां पर तो लोग सड़कों पे आ गए हैं। आजकल शिया सुन्नी के बीच में बहुत बड़ी टक्कर चली है, जब से उनका जो आग अल हुसैनी को जेल में बंद कर दिया है। मुझे लगता है अगर आप ओवरऑल सिचुएशन देखें चौधरी साहब, तो ऐसा लगता है कि एक सिविल वार की तरफ पाकिस्तान जा रहा है। और जिस प्रकार से कार्रवाई अभी हो रही है पाकिस्तान में, ऐसा ही चलता रहा तो पाकिस्तान के चार हिस्से हो जाएंगे और पाकिस्तान का POJK और गिलगित बाल्टिस्तान तो हमें लगता है कि वो भारत में मिल जाएगा। चौधरी साहब,
सिवाच सर, ये क्या आ, हुआ है कि गिलगित बाल्टिस्तान, POJK सब जगह इंटरनेट बंद कर दिए गए अचानक? ऐसी क्या उनके पास सिचुएशंस क्रिएट हो गई हैं?
सच्चाई यह है कि POJK और गिलगित बाल्टिस्तान में सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब है। उन लोगों को इन्होंने बहुत देरों से प्रेशराइज कर रखा था, दबा के रखा था। उनको झूठ बोला गया था, उनको ये बताया गया था कि आप इंडिपेंडेंट हैं और जो भारत के अंदर जम्मू एंड कश्मीर है वहां पर ह्यूमन राइट वायलेशन होते हैं, वहां पर लोगों को, औरतों के साथ रेप होता है। आज उनको असलियत पता लग गई है कि भारत का जो जम्मू एंड कश्मीर है वहां पर बहुत ज्यादा प्रगति हो रही है, वहां पर आज की तारीख में अमन और शांति है और वो सत्तर से अस्सी साल आगे निकल गए। और यही नहीं, गिलगित बाल्टिस्तान से जो इलाका भारत से मिलता है, कारगिल और बटालिक का, जहां पर शिया पॉपुलेशन है, वहां पर भी बहुत अमन शांति है। आज नारा आ रहा है स्पेशली जो गिलगित बाल्टिस्तान में लोगों का, वो कह रहे हैं कि अभी चलो, आवाज आ रही है कारगिल चलो, अभी चलो कारगिल चलो। और वो कह रहे हैं कि जो स्कार्दू से जो कारगिल वाली रोड उसको खोल लो, और एक ही नारा है कि हम भारत में मिलना चाहते हैं। तो ये पूरा का पूरा चर्निंग इफेक्ट हो गया। उसकी वजह है उसकी वजह यह है, अगर आप गिलगित बाल्टिस्तान को ही देखें एक बार, POJK को थोड़ा सा दूर रखें, गिलगित बाल्टिस्तान में शिया पॉपुलेशन है और शिया को हरदम पाकिस्तान जो कि एक सुन्नी देश है, सुन्नी डोमिनेट देश है, उसको सेकंड क्लास सिटीजन मानता रहा है। और पाकिस्तान की आर्मी ने क्या किया, over a period of time वहां पर सुन्नियों को बसाया है, और स्पेशली जो रिटायर्ड फौजी हैं, और धीरे धीरे वहां डेमोग्राफिक पैटर्न भी चेंज कर रहे थे। और अब ऐसी हालात है वहां पर, वहां पर लोगों के पास पीने को पानी नहीं है, बिजली चौबीस घंटे में से बाईस बाईस घंटे पे नहीं मिल रही लोगों को, पेंशन नहीं मिल रही, और जो फ्यूल फूड सबके रेट्स स्काई रॉकेटेड हैं। वहां पर इंटरनेट बंद कर दिया है। उनका जो मेन लीडर था आगा अल हुसैनी, उसको जेल के अंदर बंद कर दिया है और फौज को बुला दिया गया है, और सी आर पी सी जो इनका अपना एक सौ चौवालीस है वो लगा दिया। तो सच्चाई यह है, एक सिविल वार जैसी सिचुएशन पैदा होगी गिलगित बाल्टिस्तान में, और वहां लोग मरने मारने को तैयार हैं। वो कहते हैं हम तो मर जाएंगे सिया, आपको भी ले डूबेंगे। तो आज मुझे लगता है कि जो सिचुएशन गिलगित बाल्टिस्तान में है, उससे तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के टुकड़े अगले कुछ एक दिनों में हो जाएंगे। और वो एक और बहुत बड़ी बात करें, कहते हैं ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया है, ये पहले पाकिस्तानी हमको एक्सप्लॉइट करते थे, अब ये चीनी भी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, और इसीलिए वहां का जो प्रोजेक्ट है वो ठप पड़ा हुआ है। वो कहते हैं टेक्नीशियन भी, इंजीनियर भी सारे चीनी आए हैं, और जो चीनी वहां पर काम करते वो भाग गए। तो सच्चाई यह है कि गिलगित बाल्टिस्तान की हालात बहुत खराब हैं और बहुत ज्यादा लोग परेशान हैं, और वो अब कह रहे हैं भारत में मिलना चाहते हैं। और इसी प्रकार POJK में भी, POJK में भी जो बंद है मुजफ्फराबाद, मीरपुर, कोटली और जांगर के इलाका, वहां पर भी लोग सड़कों पे आ गए हैं और वहां पर भी लोग प्रदर्शन हो रहा है। मुझे लगता है इन दोनों इलाकों में इतना ज्यादा प्रदर्शन हो रहा है कि ये खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध से बहुत ज्यादा है। तो ये सच्चाई है कि अब पाकिस्तान कंट्रोल नहीं कर पाएगा इस सिचुएशन को, और ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर एक सिविल वार जैसी सिचुएशन पैदा होगी है। चौधरी साहब।
सिवाच सर, तीन दिन पहले अचानक वहाँ ये अफवाह उड़ी कि भारत किसी भी समय POJK में, गिलगित में, बाल्टिस्तान में कोई कार्रवाई कर सकता है, एक्शन कर सकता है। और उसके बाद जिस तरीके से पाकिस्तानी सेनाओं के टैंक और दूसरी बख्तरबंद गाड़ियां और साजो सामान पीओके की तरफ मूव करते देखे गए, उनको लेकर के तो और ज़्यादा वहाँ पर आशंका व्यक्त की जा रही है, जबकि अभी हम जी ट्वेंटी करा रहे हैं और जब भी भारत को कोई एक्शन करना होगा तो वो बता करके थोड़ा करेगा। लेकिन जरा सा कुछ इस तरह की चर्चा भी हो जाए तो उन लोगों के कान खड़े हो जाते हैं।
हाँ बिल्कुल, देखो मुझे लगता है कि ये एक बड़ी सोची समझी साजिश के तहत भी है, क्योंकि उनको पता है कि वहां पर हालात खराब हो रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी को लाना है और कोई बहाना मार के वो पाकिस्तान की आर्मी को अंदर डाल रहे हैं गिलगित बाल्टिस्तान POJK के। उनको साफ पता है भारत ऐसा कुछ नहीं करेगा। भारत एक रिस्पॉन्सिबल देश है, भारत ने किसी देश पे हमला नहीं किया है और भारत ऐसा नहीं करेगा। और ये कि POJK और गिलगित बाल्टिस्तान भारत का हिस्सा बनेगा, ये तो वाकई बनेगा, क्योंकि आवाज भारत से नहीं, ये वहीं से आ रही है, वहां से लोग मिलना चाहते हैं। भारत को तो इशारा करने की जरूरत है। मगर आपने बहुत ठीक बोला, अब के ऐसे समय में अफवाहें फैलाना, जब जी ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है, भारत चाहता है ये जी ट्वेंटी की मीटिंग सक्सेसफुल हो, यहाँ पर सबसे बड़े लीडर वर्ल्ड के जो ट्वेंटी मेन लीडर्स हैं वो आ रहे हैं, उनके साथ साथ जो हमने स्पेशल इनवाइटी बनाए हुए हैं, तो कोई बड़ा मूर्ख होगा जो ऐसी बात सोचेगा। तो सच्चाई पाकिस्तान किसी हद तक गिर सकता है, पर पाकिस्तान ये जानबूझ के अपने लोगों को मूर्ख बना रहा है, क्योंकि उसने फौज लानी है, लोगों को कंट्रोल करना है, और स्पेशली शिया पॉपुलेशन को, क्योंकि वो अहमदिया हो या शिया हो, उनको तो सेकंड क्लास सिटीजन मानता है। तो ये मेरे को लगता है इनकी सोची समझी साजिश है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। चौधरी साहब।
सिवाच साहब, मैं इधर जो डिबेट देखता हूँ पाकिस्तानी टेलीविज़न पर भी और यहाँ हमारे जो हिंदुस्तान के प्राइम टाइम के जो टीवी चैनल्स पर जो चर्चाएं होती हैं और पाकिस्तान के कुछ तथाकथित विशेषज्ञों को बुला करके बैठाया जाता है चर्चा में, जिस तरीके से पहले उनकी हेकड़ी, उनकी अकड़, उन उनका जो अतिरेकपूर्ण रवैया मैं देखता था टेलीविज़न चैनलों पर, वो गायब होता हुआ दिखाई दे रहा है। और वहाँ के जो गेस्ट जुड़ते थे उनमें मोस्टली I S I को, पाकिस्तानी सेना के एक्ट को जस्टिफाइड करने की कोशिश करते थे, उनकी तरफदारी करते थे। लेकिन इधर मामला थोड़ा बदला है, उनके सुर भी थोड़ा सा नरम पड़े हैं। इधर कुछ तो उनमें से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसा करते हुए दिखाई देते हैं, कुछ जो भारत की विकास यात्रा है और जो अंतरिक्ष मिशन में कामयाबियां हैं, जो एक महाशक्ति के तौर पर भारत इमर्ज हो रहा है, उसकी भी दबी जबान से प्रशंसा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो केवल हम ये POJK गिलगित और बाल्टिस्तान में नहीं देख रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में ही लोगों का भारत को लेकर के, भारत की लीडरशिप को लेकर के नजरिया बदलता हुआ दिखाई दे रहा है।
हाँ देखो चौधरी साहब, हुआ क्या है कि आज की तारीख में सोशल मीडिया बहुत ज्यादा एक्टिव है और हर एक इंसान को पता असलियत क्या है कि पाकिस्तान में लोगों को, आवाम को झूठ बोला गया है, गलत शिक्षा दी गई है, यूनिवर्सिटी कॉलेज में ये गलत पढ़ाते हैं। और अब लोगों ने जो इंटरनेट के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से उनको असलियत पता लग गई है। जो यूथ है पाकिस्तान का, उसको सच ये पता लग गया कि कि आप पाकिस्तान एक डूबता हुआ शिप है और पाकिस्तान की जो हालात खराब है इसके लिए और कोई जिम्मेवार नहीं पाकिस्तान है, क्योंकि आतंकवाद का बीज भी पाकिस्तान ने खुद बोया और आज वही उसका विक्टिम है। और अब वो मूर्ख नहीं बना सकती पाकिस्तान की जो अवाम को गवर्नमेंट, और उनको पता लग गया कि भारत कहां से कहां पहुंच गया है और भारत चंद्रयान तीन से साउथ पोल पे लैंड कर गया और पाकिस्तान के टूटने के कगार पे है। पाकिस्तान की हालात हर तरफ से खराब है और उनको ऐसा लगता है, देखो वो आजकल ऐसा बड़ा स्ट्रेंज चीज है जिस प्रकार से लोग सोशल मीडिया पे बात करते हैं, जब भी उनका कोई ब्लॉगर इंटरव्यू ले रहा है कि अगर प्रधानमंत्री मोदी जैसा उनका भी कोई एक लीडर होता तो पाकिस्तान की जो हालात सुधर सकते। वो ये क्यों कह रहे हैं? वो ये नहीं कह रहे कि प्राइम मिनिस्टर मोदी एक इंडिविजुअल, वो ये बता रहे हैं एक सेल्फलेस लीडर, एक लीडर जो देश के लिए कुछ कर सकता, वो लीडर जो देश को आगे, क्योंकि आज तक पाकिस्तान के अंदर जिसने भी गद्दी संभाली है उसने अपना ही बैंक का खाता बढ़ाया है। आप कोई सी फैमिली को देखो, करोड़ों करोड़ों में इनके पास प्रॉपर्टी है। तो ये सच्चाई है, पाकिस्तान को पता लग गया है कि भारत कहां से कहां पहुंच गया है, और वो एक इसलिए पहुंचा कि भारत की ऑल राउंड डेवलपमेंट हुई है, इकोनॉमी बहुत अच्छा कर रही है, भारत की लीडरशिप बहुत अच्छा, भारत की एक स्टेबल गवर्नमेंट है, भारत की एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, भारत की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है। तो ये तो मुझे लगता है पाकिस्तान, और पाकिस्तान में लोग अब ये भी कहने लगे हैं नाइनटीन सेवेंटी वन तक जो ईस्ट पाकिस्तान था वो अलग हो गया, आज वो बांग्लादेश बन गया। आज वो बांग्लादेश कहां से कहां पहुंच गया है। बांग्लादेश बहुत अच्छा कर रहा है, वो भी एक बहुत ही इकोनॉमिकली पाकिस्तान से कहां से कहां निकल गया। तो सच्चाई है Pakistan has to blame itself. Pakistan अगर डूबा है तो अपनी गलतियों से डूबा है। देखो जब सिक्सटीज तक पाकिस्तान का जी डी पी अच्छा था, तब से इन्होंने अपने को टेररिज्म के साथ मिलाया है, आतंकवाद के साथ इन्होंने समझौता किया है, गुड और बैड टेररिस्ट का फर्क करने लगे हैं। वो आतंकवादी जो भारत की तरफ भेजते हैं उसको वो गुड टेररिस्ट बोलते हैं, लश्कर तोबा जैसे मोहम्मद, और जो टेररिस्ट इनके अगेंस्ट है उनको बैड बोलते हैं। वो हिलेरी क्लिंटन ने जो बोला था दो हज़ार तेरह में जब आई थी वो पाकिस्तान में एज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, कि अगर आप अपने कोर्टयार्ड में सांप पालेंगे और यह समझोगे कि आपके पड़ोसी को काटेगा, एक दिन आपको काटेगा, और वो अब पाकिस्तान में हो रहा है। तो सच्चाई है, अब लोगों को मूर्ख नहीं बना सकते आप, अवाम को पता लग गया है।
आवाम को यह पता लगा है कि भाई अब तो टूटने कदार पे एक जो डॉलर की कीमत तीन सौ रुपए से ज्यादा है, आज पेट्रोल डीजल तीन सौ रुपए से ज्यादा हो गए, खाने को दाने नहीं, पीने को पानी नहीं, बिजली नहीं, तो आप कितने दिन मूर्ख बनाओगे? तो ये सच्चाई है। आज सबको पता लग गया है कि हम कहां से कहां पहुंच गए। पाकिस्तानियों को लग रहा है और पाकिस्तानियों को अब इसमें कोई मुझे नहीं लगता संकोच रहता है कि भाई वाकई भारत बहुत आगे पहुंच गया। जो एक एंटी इंडिया सेंटिमेंट होता था वो होगा, मगर वो सच्चाई भी बोलने लगे। आज पाकिस्तान का अवाम कहता है कि भाई भारत की लीडरशिप बहुत अच्छी है, भारत ने जो करके दिखाया लास्ट दस साल में कोई देश नहीं कर सकता, भारत ने उन्नति की है हर तरफ से। तो मुझे लगता है अब आवाज वहां से आने लगी और वो आवाज से वो अपनी गवर्नमेंट पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। और अभी सच्चाई है कि ऐसा अवाम के अंदर लाचारी है, वो कुछ नहीं कर सकते। बस एक ही काम है कि वहां पर एक प्रकार गृह युद्ध जैसी सिचुएशन पैदा हो गई है। चौधरी साहब।
और सिवाच साहब, भारत में तो बहुत लोग हैं जो आजकल ये कह रहे हैं कि हमें जल्दबाजी में जो सिचुएशंस वहाँ क्रिएट हो गई हैं, मतलब इन तीन क्षेत्रों की तो बात कर ही रहे हैं लोग, POJK, गिलगित बाल्टिस्तान की, पाकिस्तान के अन्य इलाकों की बात भी कर रहे हैं। और जो लोगों का भारत के प्रति, भारत की लीडरशिप के प्रति बदला हुआ रवैया है, उसको एक आशंका की दृष्टि से देखते हुए लोग कह रहे हैं कि भाई अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा भारत से मिलने की कोशिश करे तो भारत को उनको नहीं मिलाना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ी समस्याएं वहां पर हैं, उनकी समस्याएं सुलझाएंगे या हम प्रगति पथ पर आगे और तेज गति से आगे बढ़ना चाहेंगे।
आ, देखो मैं ये कहूंगा चौधरी साहब, जो लोग ऐसा सोचते हैं वो बहुत गलत सोच रहे हैं। ये तो भारत का हिस्सा है, POJK और गिलगित बाल्टिस्तान तो वो तो इलीगली ऑक्यूपाई किया पाकिस्तान ने, वो लोग तो भारत का हिस्सा रहे हैं। हमारा नाइनटीन नाइंटी फोर में जो लोग बोल रहे हैं उनको समझना चाहिए हमने क्या रेजोल्यूशन पास किया था पार्लियामेंट में कि पूरा जम्मू और कश्मीर भारत का हिस्सा है, छब्बीस सीटें खाली छोड़ी जानी। आज वो आने को तैयार है, खुद लोग बोल रहे हैं गिलगित बाल्टिस्तान और POJK में, तो वो तो कोई सच्चाई है कि कोई बेवकूफी होगा जो देश को नहीं मिलाएगा। और अगर हम जम्मू और कश्मीर को कहां से कहां ले गए हैं, आज जब वहां पर इलेक्शन होंगे स्टेट के, वो सेकंड थर्ड फोर्थ स्टेट में आ गए पूरे कंट्री में, वहां पर जन्नत है। तो हम वहां पर अगर हम अपने जी जम्मू कश्मीर को और अपने लद्दाख को जन्नत बना सकते हैं, अपने कारगिल बटालिक को, तो क्यों नहीं हम POJK और गिलगित बाल्टिस्तान जब भारत में मिलेंगे उनको भी हम उन्नति की तरफ ले जाएंगे, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप है हमारे पास, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, एक हमारे पास इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एक प्रकार से तरीका मालूम है हमें। तो ये मुझे गलत बिल्कुल ये लगता है कि जो लोग नेगेटिव सोच रहे हैं, अब हमारा को टाइम आना चाहिए कि किस प्रकार से POJK और गिलगित बाल्टिस्तान मिलने चाहिए। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम एक ही है चौधरी साहब, अगर पाकिस्तान के चार हिस्से होते हैं और जो बहुत ज्यादा चांसेस हैं, और भारत नहीं कर रहा, ये अमेरिका कर रहा है, ये I am F कर रहा है, वर्ल्ड बैंक कर रहा है, ये बहुत जो पंडित हैं वर्ल्ड के वो बोल रहे हैं। डर एक ही है, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है और पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर हथियार हैं वो कहीं गलत लोगों के पास पड़ में हाथ में पड़ गए तो वो पूरी वर्ल्ड की पीस के लिए एक प्रकार से थ्रेट हो सकते हैं। वो एक सबसे बड़ा डर है, वो अमेरिका को भी है, वो किसी हद तक रूस को भी है, वो चीन को भी मुझे लगता डर रहेगा, क्योंकि उसका भी अब पूरा चीनी जो है उनके ऊपर तो बहुत ही एंटी चाइना सेंटिमेंट वहां पाकिस्तान में फैलते जा रहा है। तो सच्चाई है, इसके अलावा पाकिस्तान के टूटने के कगार होना बहुत ही अब लगता है सच होने वाला है। और POJK गिलगित पाकिस्तान भारत का हिस्सा है और मुझे नहीं लगता इसमें कोई शक, भारत में मिलना चाहिए। चौधरी साहब।
और ये तीनों यानी POJK, गिलगित बाल्टिस्तान, ये तो सामरिक दृष्टि से भी बेहद महत्वपूर्ण है सिवाच साहब, क्योंकि अगर ये भारत में मिल जाते हैं तो चीन का जो खेल है यानी ग्वादर तक पहुंचने का और आगे अपने व्यापार को बढ़ाने का, वो भी नियंत्रित हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा वो खेल। दूसरे, हमारी मध्य एशिया और यूरोप तक व्यापारिक पहुंच हो जाएगी।
हाँ बिल्कुल, देखो सच्चाई ये है, आपने बहुत अच्छा बोला। पहली बात तो ये है कि ये इलाका एक प्रकार मिनरल रिसोर्सेज में बहुत रिच है, इसमें गैस ऑयल के भी मिलने के चांस है, सल्फर, कॉपर और और ब्रोंज, ये तीनों पदार्थ वहाँ काफी हद तक हैं। दूसरा बात यह है कि अगर हमको अपना जो इलाका वापस मिलता है तो सेंट्रल एशियन स्टेट है, वहां से लैंड कनेक्टिविटी हो जाएगी। वहां से जो अब हम सोच रहे हैं कि अभी हम जो चाबहार पोर्ट के थ्रू ईरान से अफगानिस्तान, फिर सेंट्रल एशियन स्टेट, जबकि हम यहाँ गिलगित पाकिस्तान के थ्रू हम बड़े आसानी से जा पाएंगे सेंट्रल एशियन स्टेट से, और उससे फिर हम आगे यूरोप की तरफ। तो भारत का जो कनेक्टिविटी है, land connectivity central Asian state से बहुत अच्छी हो जाएगी। और दूसरी बात यह है कि ये भी है कि जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो चीन एक प्रकार ग्वादार में जाना की कोशिश कर रहा था वो भी बिल्कुल खत्म हो जाएगा। मुझे लगता है बहुत विन विन सिचुएशन है और भारत को इसके लिए बहुत welcome करना चाहिए। और सच्चाई यह है कि अगर उसके लिए कुछ करना भी पड़े तो मुझे लगता नहीं कि ये गवर्नमेंट पीछे हटेगी, मगर ये गवर्नमेंट बड़े सोच समझ के सही टाइम पे फैसला लेगी, क्योंकि ये जो सिक्योरिटी रिलेटेड इशू है, ये देश की सिक्योरिटी के रिलेटेड इशू है, ये टीवी चैनल पर कोई नहीं बात करेगा कैसे होगा कब होगा, ये जब भी होगा बिल्कुल ठीक होगा। और भारत की गवर्नमेंट इसके लिए सक्रिय है और इसमें कोई शक नहीं, गिलगित बाल्टिस्तान और POJK भारत का हिस्सा है और भारत में मिलने चाहिए। और मुझे लगता है वो समय आने वाला है, आएगा, और ये भारत के लिए बहुत ही अहमियत वाला हिस्सा है जो कि पॉलिटिकली भी बहुत रिच है, इकोनॉमिकली भी, ज्योग्राफिकली भी, और मुझे लगता है इससे हमारे को स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हमारे बहुत ज्यादा अच्छी तरह होंगे। चौधरी साहब,
बहुत बहुत धन्यवाद Siwach sir, O C N network के लिए इतना समय निकालने के लिए और बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने के लिए। Thank you so much sir. नमस्कार।
thank thank you Chaudhary साहब, जय हिंद।
जय हिंद सर।